अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की Love Tarot Reading. चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में या तो मन ही मन किसी चीज़ को लेकर एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है, एक दुविधा, एक उलझन आप महसूस कर रहे हैं, या फिर Partner के साथ डिसएग्रीमेंट रह रहा है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रह रहा है, Partner के साथ एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है। आपके Partner के कार्ड्स देखें तो उनके लिए व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनकी काफ़ी अप एंड डाउन वाली एनर्जी रहेंगी मई स्टार्टिंग में। और आपके Partner के कार्ड्स बहुत डिटेल में अभी हम देखेंगे। अभी फ़िलहाल आपकी बात करें तो फिर से मैं कहूँगी फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है या तो मन में किसी चीज़ को लेकर कॉन्फ्लिक्ट रह रही है या फिर एक्सटर्नली रह रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि छोटे-मोटे इश्यूज, मसले Relationship से रिलेटेड रह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी फैमिली की तरफ से कुछ इश्यूज होते हैं, कभी रिलीजन की तरफ से, कभी पेरेंट्स की तरफ से, तो किसी भी तरीके के फिर से मैं कहूँगी इश्यूज रह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए बिट्रेइंग जेलेसी का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग सकता है कि आपके साथ कहीं फेयर नहीं हो रही हैं चीज़ें, किसी भी तरीके की चीटिंग रह रही है। अब देखिए, मैंने हमेशा ही अपने वीडियोज़ में कहा है चीटिंग सिर्फ रोमांटिक ट्रायंगल नहीं होता है। जब Partner से हमें वो एक अटेंशन नहीं मिल रही होती या फिर सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस उतने फेवरेबल नहीं होते हैं, तब भी हमें ऐसी फीलिंग आती है कि भाई हमारे साथ ना सही नहीं हो रहा, तो कुछ ऐसा सा आप मन ही मन महसूस करते हुए दिख रहे हैं।
और कहीं मिड मे में liberation and two of cups के कार्ड कहते हैं, अपने आप को इन्हीं एनर्जी से आप बाहर निकाल रहे हैं। लिबरेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कोई भी चीज़ जो आपको होल्ड बैक कर रही थी, रिस्ट्रिक्ट कर रही थी, लिमिट कर रही थी, कहीं आप उससे अपने आप को फ्री करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे कुछ के लिए लिटरली हो सकते हैं नेगेटिव थॉट से आप अपने आप को लिबरेट कर रहे हैं, कुछ के लिए नेगेटिव बिलीफ सिस्टम हो सकता है, कुछ के लिए कोई नेगेटिव हैबिट हो सकती है या कोई भी चीज़ हो सकती है। कभी-कभी एक्सटर्नली जैसे मैंने आपको बताया सोसाइटी की तरफ से, रिलीजन की तरफ से, फैमिली की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं और वो इतना हमारे ऊपर हावी होती हैं कि हम बड़ा हेल्पलेस महसूस करते हैं और फिर जब हम हिम्मत जुटा के करेजियसली उनको ओवरकम करते हैं तो हमें एक बहुत लिबरेटेड सी फीलिंग होती है। तो कहीं मिड मई के लिए ऐसा ही आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, ये लिबरेशन, ये एक फ्रीडम वाली फीलिंग सबके लिए डिफरेंट रीजंस की वजह से और डिफरेंट लेवल पर रह सकती है। और इसी की वजह से यहाँ पर अदरवाइज सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ कप्स का कार्ड कहता है Partner के साथ आप ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा बातचीत करना चाह रहे हैं और अगर कुछ भी इश्यूज आप दोनों के बीच में रह रहे थे तो आप रिकन्सिलिएशन चाह रहे हैं, उनके साथ चीज़ों को पैचअप करना चाह रहे हैं, सॉल्व रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप Partner के साथ लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं। कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी ज़्यादा उनसे इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं, डेट पे जाना चाह रहे हैं। एंड देखिए एंड मे के लिए identifications and king of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि या तो आप ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, over courageously, over you know boldly चीज़ों को डील कर रहे हैं और डीपर लेवल के लिए आपको इस चीज़ का एहसास है कि आप ये चीज़ें बहुत ओवर कर रहे हैं, आपको बहुत संभल के चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, आपको छोटी-छोटी सी चीज़ों को बड़ी डेलिकेटली डील करने की ज़रूरत है और लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, आप ओवर अगेन मैं कहूँगी एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रह रहा है। रीज़न यही है कि आप बहुत डेलिकेटली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप एकदम से केयर फ्री, एकदम से केयरलेस नहीं चीज़ों को लेकर होना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं आपके Partner की ये एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून और मैंने अभी आपको बताया भी बहुत अप एंड डाउन उनकी एनर्जीज रह रही हैं, ना तो वो कम्प्लीटली आ रहे हैं ना ही वो कम्प्लीटली जा रहे हैं। उनकी तरफ से एक उस तरीके की कमिटमेंट स्पेसिफिकली स्टार्टिंग में या मई मंथ में मैं कहूँगी नहीं रहती हुई दिख रही है और बहुत ऑन एंड ऑफ वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं।
डीपर लेवल के लिए फ्रेंडशिप का कार्ड कहता है जो भी सरफेस लेवल के लिए उनके एक्शंस, उनके इनिशिएटिव्स, उनका बिहेवियर हो, मन ही मन या तो एक दोस्ती, पक्की वाली दोस्ती आपके साथ वो चाह रहे हैं, या फिर उनको ऐसे लग रहा है कि जो भी आप दोनों के बीच में हो, ये जो दोस्ती आप दोनों के बीच में है ये कभी ख़त्म नहीं हो सकती है और इसको बहुत वैल्यू करते हुए, इसको बहुत you know एक इम्पॉर्टेंस वो मन ही मन देते हुए दिख रहे हैं। कितनी बारी होता है ना कि सरफेस लेवल पे कई बारी सामने वाला उतना एक्सप्रेसिव नहीं होता है, लेकिन मन में उसको एहसास होता है कि भाई ये जो एक दोस्ती है और प्यार से भी बड़ी दोस्ती होती है, ये कभी ख़त्म नहीं होनी चाहिए, या फिर जो भी होगा ये कभी ख़त्म नहीं होगी। तो इस तरीके की एनर्जीज आपके Partner महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं मिड मे के लिए फर्वर का कार्ड कहता है बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट भी महसूस कर रहे हैं। हमने अभी देखा बहुत ऑन एंड ऑफ उनकी एनर्जीज रह रही हैं, लेकिन कहीं मिड मे के लिए फर्वर का कार्ड कहता है कि वो एक्शन इनिशिएटिव्स प्रॉपरली लेना चाह रहे हैं और इसी से रिलेटेड हो सकता है एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेना चाह रहे हों, लेकिन कहीं उस तरीके से नहीं ले पा रहे हैं। जजमेंट का कार्ड कहता है या तो वो ज़्यादा क्रिटिकल हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, या ज़्यादा जजमेंटल हो रहे हैं, या फिर कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से नहीं कर पा रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सब वर्गोस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पर judgement reverse and ace of wands reverse दोनों ही कार्ड्स कहीं एंडिंग और बिगनिंग की बात करते हैं और दोनों ही कार्ड्स रिवर्स हैं। तो फिर से कहूँगी आपके Partner कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग आपके साथ इस Relationship में या अपनी लाइफ में करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए उसी के लिए फिर से कहूँगी एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी मिड मे में रह रहा है, लेकिन एंड मे में या फिर मे मंथ में बहुत सारे एक ऑब्स्टिकल्स, बहुत सारी अड़चने उनकी लाइफ में आ रही हैं या फिर इस Relationship से रिलेटेड वो महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये अड़चने, ये ऑब्स्टिकल्स, ये रुकावटें सब वर्गोस के Partner के लिए डिफर करेंगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन डेफिनेटली कुछ इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे हैं और कहीं एंड मे के लिए उनका एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट काफ़ी लो रहता हुआ दिख रहा है, काफ़ी डीमोटिवेटेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं वर्गोस की मे मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मे स्टार्टिंग थोड़ी ठीक ठाक रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे इंटीमेसी एंड सन रिवर्स के कार्ड्स हैं। हालांकि देखिए सन यहाँ पर रिवर्स है, लेकिन सन एक ऐसा कार्ड है डेक में जो रिवर्स भी पॉजिटिव होता है। तो ये कार्ड कहता है किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक हैप्पीनेस, जॉय है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग रह रही है। क्लैरिटी होते हुए भी क्लियर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं हो पा रहे हैं। और देखिए कितनी बारी मैंने देखा है रिलेशनशिप्स में हमें पता होता है जो हम कह रहे हैं वो ठीक नहीं है, या फिर जो Partner कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, या फिर वो बिल्कुल एब्सोल्युटली ठीक हैं लेकिन हम फिर भी जो चीज़ ठीक नहीं है उस पर फोकस कर रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं, जजमेंटल हो रहे हैं, तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। और इंटीमेसी का कार्ड कहता है कि एक इंटीमेसी, एक क्लोजनेस, एक टुगेदरनेस या तो आप लोग चाह रहे हैं या फिर रह रही है मई स्टार्टिंग में। एंड मिड मे के लिए स्प्रिंग का कार्ड कहता है अगेन कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और देखिए आपके Partner के लिए तो बहुत ही क्लियरली हमने देखा कि ऐसी एनर्जीज़ में वो हैं, ऐसा वो चाह रहे हैं। और कहीं मई मंथ के लिए स्प्रिंग का कार्ड भी इसी एनर्जी को और ज़्यादा कंफर्म करता है और इसीलिए शायद ज़्यादा सोशलाइज आप लोग कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सोशलाइज करना सब वर्गोज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि एक दूसरे की फैमिलीज़ के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी गेट टुगेदर, सेलिब्रेशन, रीयूनियन में आप लोग मिल रहे हैं, आप दोनों का ज़्यादा एक इंटरेक्शन, बातचीत हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों मिल के सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा you know fun, मज़ा मस्ती करना चाह रहे हैं, कोई पार्टी, कोई सेलिब्रेशन, कोई रीयूनियन, टुगेदरनेस ऑर्गेनाइज करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं या फिर हो रही है। तो देखिए मिड में ठीक ठाक या फिर बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट स्टार्टिंग में भी ठीक रह रहा है, लेकिन एंड में के लिए यहाँ पे चैरियट, रिवर्स एंड सफरिंग के कार्ड्स कहते हैं कि शायद चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली आप लोग लाइफ को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, लाइफ को नहीं सॉरी Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं या तो वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है या फिर आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में है, बहुत ज़्यादा इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर जजमेंटल क्रिटिकल हो रहे हैं। आपके Partner की एनर्जीज देखें, आपकी एनर्जीज देखें तो कहीं you know एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रह रहा है या फिर ओवर रह रहा है, जिसकी वजह से इश्यूज मसले रह रहे हैं। तो देखिए या तो आप दोनों में से कोई एक थोड़े ज़्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं या फिर एक जैसे बोलते हैं ना फायर, वो एक एनर्जी मिसिंग रहती हुई दिख रही है। कहीं अपने गोल, अपने मकसद पे, यानी कि जो भी Relationship में चाहते हैं, Relationship से चाहते हैं, उस पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और कहीं सफरिंग का कार्ड अगेन कहता है कि नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है, शायद जो चीज़ें फिर से मैं कहूँगी ठीक नहीं है उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो देखिए इसी चीज़ को अगर चेक करके करेक्ट करें, जो चीज़ें आप दोनों के बीच में ठीक हैं उन पे फोकस करें, कैसे चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, जो भी इश्यूज़ हैं उनके सोल्यूशन पे, उनके हल पे फोकस करें तो Relationship को मई एंड में बेटर कर सकते हैं। और अगर ऐसा नहीं किया तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, थोड़ा सा एंड ऑफ मे इतना ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है। और हो सकता है आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड इश्यूज मसले हैं या फिर उतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।